राधे राधे सभी को। साथियों, आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं Computer के। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछे गए हैं, तो हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है लिए हैं आप लोगों के लिए, ताकि आपकी Computer की प्रैक्टिस भी हो सके और एक से दो क्वेश्चन जो Computer के अंदर पूछे जाते हैं वो आप आसानी से कर सकें। ठीक है, तो Video को पूरा अंत तक देख लेना। और मैंने Computer संबंधित तीन से चार Video बना दिए हैं, जिनका आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके इससे पहले वाली Video भी आप देख सकते हैं। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। और अगर आपको Daily News Paper चाहिए तो मैंने एक WhatsApp Channel बना रखा है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जहाँ पे मैं Daily News Paper डाल देता हूँ पीडीएफ में सारे के सारे, तो एक ही जगह पे आपको सारे न्यूज़पेपर भी मिल जाएंगे। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो साथियों क्वेश्चन नंबर एक देख सकते हो आप यहाँ पे, डैश एक प्रकार की ऐसी धोखाधड़ी है जहाँ अधिकृत बैंकिंग लेन देन के दौरान डेबिट क्रेडिट कार्ड की जानकारी चुराने के लिए एक छोटे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है। तो वो डिवाइस कौन सा है? तो उस डिवाइस को हम बोलते हैं स्कीमिंग। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। साथियों क्वेश्चन नंबर दो है, वेरी Important Question है, मार्क कर लेना इसको। निम्नलिखित में से कौन सबसे धीमे प्रकार का इंटरनेट कनेक्शन है? तो सबसे धीमे प्रकार का जो इंटरनेट कनेक्शन है वो है डायलअप। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, आप देख सकते हो SSC के CHSL में पूछा गया था 2021 में। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना है आपको ये। क्वेश्चन नंबर तीन है, अपने सभी पसंदीदा वेबसाइट को देखे बिना उसके अपडेट के लिए चेक करने हेतु डैश एक आसान तरीका है। तो वो आसान तरीका है ऑप्शन सी वाला आरएसएस। ठीक है, अगर हम बात करें आरएसएस की फुल फॉर्म की, रियली सिंपल सिंडिकेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार है, वेरी वेरी Important Question है ये, ध्यान रखना है आपको। चैड हेले और स्टीव चैन Computer नवप्रवर्तक इनोवेटर्स हैं जिन्होंने डैश के सह संस्थापक होने का श्रेय जाता है, तो इन्हें यूट्यूब का सह संस्थापक होने का श्रेय जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और गूगल ने यूट्यूब को 2006 में खरीदा था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, दुर्भावनापूर्ण कारणों के लिए ईमेल में स्वयं को एक विश्वसनीय स्रोत के रूप में प्रस्तुत करके उपयोगकर्ता नाम, पासवर्ड और क्रेडिट कार्ड विवरण आदि जैसे संवेदनशील जानकारी करने का प्रयास डैश कहलाता है, फिक्सिंग कहलाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छः है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किस वर्ष किया गया था? तो डब्ल्यू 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 का आविष्कार किस वर्ष किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ नवासी में डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सात है, डैश एक वेब ब्राउजर है जो national centre for super computing application द्वारा डेवलप किया गया था। तो वो मोजैक वेब ब्राउज़र है जो national centre for super computing application द्वारा डेवलप किया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ है, डैश वह नेटवर्क था जो इंटरनेट का आधार बन गया। तो अपर नेट वह नेटवर्क था जो इंटरनेट का आधार बन गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ नवासी में world wide web W W W का आविष्कार किया था? तो टिम्स बर्नर्स ली ने डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट नाम है, ध्यान रखना है आपको ये। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है, डब्ल्यू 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 या वर्ल्ड वाइड वेब को किसने निर्मित किया था? तो डब्ल्यू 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 को टिम्स बर्नर्स ली ने विकसित किया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कंप्यूटिंग में डैश एक नेटवर्क सुरक्षा प्रणाली है जो पूर्व निर्धारित सुरक्षा नियमों के आधार पर आने वाले और बाहर जाने वाले नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी और नियंत्रण करता है। तो वो कौन सी नेटवर्क सुरक्षा प्रणाली है? तो प्रणाली है फायरवॉल की। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ही मार्क कर लेना। डोमेन नामों में एयू अभिव्यक्ति का अर्थ क्या है? तो डोमेन नामों में एयू का अर्थ है ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और आपने देखा होगा I N भी लिखा होता है तो इसका अर्थ होता है इंडिया। जहाँ पे यूएस लिखा हुआ है तो उसका मतलब होता है यूनाइटेड स्टेट, और जहाँ पे बी आर लिखा हुआ है तो उसका मतलब होता है ब्राज़ील। तो जिसके आगे भी I N, U S और बी आर ऐसी चीज़ें लिखी हैं तो वो डोमेन नेम कहलाते हैं और वो उस कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, computer question देखने में लगेंगे बहुत टफ होंगे, पर आप उनको पढ़ोगे, जब ऑप्शन पढ़ोगे तो आपको आंसर जो है बहुत आसानी से मिल जाएंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन देखोगे आप, computer सिस्टम में अधिक पूर्ण स्कीमों के अभाव में मदों को सुरक्षित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो अपनी चीज़ों को हम सुरक्षित करने के लिए पासवर्ड का यूज़ करते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। तो आप देख सकते हो क्वेश्चन की लेंथ कितनी बड़ी है, पर आंसर कितना सा है। तो Computer question देखने में तो टफ हो सकते हैं, पर अगर आप उनको पढ़ोगे, ऑप्शन चेक करोगे तो आप आसानी से ऐसे क्वेश्चनों का जवाब दे पाओगे। और ये क्वेश्चन जो है SSC के सीजन में पूछा गया था 2016 में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र नहीं है? तो यहाँ पे जो वेब ब्राउज़र नहीं है वो है ऑप्शन बी वाला उबंटू एक वेब ब्राउज़र नहीं है। उबंटू एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। वेब ब्राउज़र कौन कौन से हैं? क्रोम है, ओपेरा है, सफारी है, ये सारे जो हैं वेब ब्राउज़र हैं, ठीक है, जहाँ पे आप चीज़ों को सर्च कर सकते हो, जानकारी प्राप्त कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कंप्यूटिंग सेवाएँ जैसे डाटा स्टोरेज, सर्वर और इंटरनेट पर डेटाबेस के वितरण को किस रूप में जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है क्लाउड कंप्यूटिंग। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके वेब पेजेस का निर्माण किया जाता है? तो वेब पेजेस का निर्माण जो है हम एच टी एम एल का उपयोग करके करते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वेब पेज पर आड़ी रेखा, क्षितिज रेखा निवेश इंसर्ट करने के लिए किस आवरण टैग का उपयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है ऑप्शन डी वाला H R greater than less than का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, डैश आपस में जुड़े सरकारी, शैक्षणिक, कॉरपोरेट, सार्वजनिक और निजी Computer की एक वैश्विक प्रणाली है। तो ये प्रणाली है इंटरनेट की। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें आपस में जुड़ी होती हैं, वो किसके माध्यम जुड़ती हैं? इंटरनेट के माध्यम से जुड़ती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, इनमें से कौन सी एक डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली नहीं है? तो यहाँ पे जो प्रबंधन बेस प्रणाली नहीं है वह है कॉस्मोस। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। निम्नलिखित में से कौन सी एक मार्कअप भाषा है? तो मार्कअप भाषा है एच टी एम एल की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, लाइन बदलने के लिए किस H T M L tag का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे जो प्रयोग किया जाता है लाइन बदलने के लिए वो है ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर है, greater than B R less than, option A इसका राइट आंसर है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बाईस है, डैश टैगों का इसके संबद्ध टैगों और विशेषताओं के साथ दो प्रकार से प्रयोग किया जाता है। एक विषय वस्तु के विभिन्न ब्लॉकों को पृथक करने के लिए और दूसरा विषय वस्तु को सरणी के रूप में प्रस्तुत करने के लिए। तो वो कौन सा टैग है? तो वो टैग है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेईस है, किसी भी एच टी एम एल प्रलेख में पहला टैग क्या होना चाहिए? तो किसी भी एच टी एम एल प्रलेख में पहला tag H T M L greater than less than होना चाहिए। ऑप्शन ए इसका भी राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस है, किस H T M L tag का उपयोग टेक्सचर को बोल्ड करने के लिए किया जाता है? तो टेक्सचर को बोल्ड करने के लिए ऑप्शन बी वाले टैग का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन पच्चीस है, कौन सा करेक्टर ब्राउजर को टेक्सचर टैग से रोकने की सूचना देता है? तो स्लैश जो है करेक्टर ब्राउजर को टेक्सचर टैग से रोकने की सूचना देता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, इंटरनेट पर एक Computer जो H T T P protocol का उपयोग करता है डैश के रूप में जाना जाता है, तो वो जाना जाता है वेब सर्वर के रूप में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, वह व्यक्ति जो अनाधिकृत उपयोग के लिए Computer सिस्टम में संग्रहित जानकारी पाने के लिए सेंध लगाता है उसे क्या कहा जाता है? जो भी आपके Computer में गलत तरीके से चीज़ों को प्राप्त करना चाहता है तो उनको हम हैकर बोलते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से कौन एक ब्राउज़र नहीं है? तो यहाँ पर गूगल मेल एक ब्राउज़र नहीं है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, डैश टैग युग्म का कोड ब्राउज़र द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन सी वाला कोड जो है ब्राउज़र द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित में से ब्राउज़र कौन है? तो यहाँ पे जो ब्राउज़र है वो है सफारी, और सफारी ब्राउज़र जो है आपको एप्पल के ही फ़ोन में या एप्पल के ही प्रोडक्ट में मिलेगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, Computer की भाषा में यूआरएल में आर से क्या तात्पर्य है? तो आर से तात्पर्य है रिसोर्सेज। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, एक डॉक्यूमेंट की एक तरीके से व्याख्या करने के लिए व्याकरण जो वाक्य रचना के कारण टेक्सचर से अलग पहचाना जाता है, जैसे H T M L dash है, तो H T M L markup language है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। निम्नलिखित में से वह कौन सा मुफ्त एनसाइक्लोपीडिया है जिसे उसका उपयोग करने वाले लोगों ने ही आपस में मिलकर तैयार किया है? तो वो है विकिपीडिया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कौन से देश में सर्वाधिक इंटरनेट उपयोग करता है? तो चीन के अंदर सबसे ज़्यादा इंटरनेट उपयोग होता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, मोबाइल के जरिए धनराशि के अंतरण को क्या कहते हैं? तो मोबाइल के जरिए धनराशि के अंतरण को I am P S कहते हैं, immediate payment service, option C इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, वर्ल्ड वाइड वेब का डैश द्वारा आविष्कार किया गया था, तो डब्ल्यू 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 का आविष्कार टिम्स बर्नर्स ली ने किया था, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, इनमें से विषम का चयन करें, तो यहाँ पे जो विषम है वह है option C H T M L, इन सभी में विषम है। Cyber space, internet, W W W, इन सब का उपयोग जो है किसी न किसी चीज़ से जुड़ने के लिए करते हैं। वेब पृष्ठों के लिए एक प्रमुख मार्कअप भाषा है। ठीक है, किसी भी चीज़ को तैयार करना होता है तो हम एच टी एम एल का प्रयोग करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, डू नो ईविल टैगलाइन किसकी है? तो do no evil Google की टैगलाइन है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। और गूगल ने फिर ये टैगलाइन बदल के you can make money without doing living कर दी थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, इनमें से कौन सा एक वेब ब्राउज़र नहीं है? तो जो वेब ब्राउज़र नहीं है वह है ऑप्शन डी वाला लिंकस एक वेब ब्राउज़र नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चालीस है, हाइपर टेक्सचर का डैश द्वारा आविष्कार किया गया था, तो हाइपर टेक्सचर का आविष्कार टेड नेल्सन ने किया था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी बारी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। ईमेल का आविष्कार किसने किया? तो ईमेल का आविष्कार जो है अमेरिकी भारतीय हैं V Siva Ayyadurai, option D इसका राइट आंसर है। इन्होंने ईमेल का आविष्कार किया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, रैंडम सैमुअल टॉमलिंसन निम्नलिखित में से किसका विकास करने के लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है ईमेल के विकास करने के लिए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ।
क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, O S I networking model में कितनी परतें होती हैं? तो O S I networking model में सात परतें होती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चवालीस है, एक उपकरण जिसका उपयोग दो अलग अलग ईथरनेट नेटवर्क को जोड़कर एक विस्तृत ईथरनेट बनाने में किया जाता है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा है? तो वो है ब्रिज। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन पैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो सफारी जो है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। Safari web browser Apple company का वेब ब्राउजर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छियालीस है, इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी के दो संस्करण उपयोग में लाए जा रहे हैं, तो वो कौन से हैं? तो वो संस्करण है आईपी संस्करण चार और आईपी संस्करण छः। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, एक फाइल की सामग्री को दूसरे में विलीन करने के लिए दिया जाने वाला कमांड है, तो वो कमांड है अपेंड। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। एक फाइल की सामग्री को दूसरी फाइल में विलीन करने के लिए दिया जाने वाला कमांड अपेंड कहलाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में डैश औपचारिक रूप से भारत के लिए पहली सार्वजनिक रूप से उपलब्ध इंटरनेट सेवा शुरू की, तो ये शुरू की थी वी एस एन एल ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों, तो यहाँ पे हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे हैं इंटरनेट संबंधित 48। इन क्वेश्चनों को ध्यानपूर्वक लगा लेना, दो से तीन बार Video देख लेना, और इससे संबंधित मैंने और भी तीन से चार Video बना रखी हैं Computer संबंधित, तो उनको भी देख लेना। आई बटन पर लिंक दे रखा है, तो वहाँ से भी आपके Computer क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा कवर हो जाएंगे और Computer के आने वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में आप इजीली कर भी पाएंगे। ठीक है, और भी इसी प्रकार की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम पर पहुँचते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट Video में। राधे राधे।